आप लोग का बहुत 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 वोकते study point youtube channel पर और इस particular वीडियो में आज हम लोग बहुत लिए important 100 यानि के 100 questions को discuss करेंगे और ये सबी questions related होंगे जारखंड राज से जो कि आपके आने वाले exam किसी भी exam के लिए बहुत important है तो चले आज का discussion स्टार्ट करते हैं, discussion को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने study point youtube channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe जरूर करेगा और वीडियो को like करें और ज्यादा से ज्यादा share करें तो चले आज का discussion स्टार्ट करते हैं, पहला कोशन है ज्यारकंड में पहले जर्ण करना किस वर्ष हुई थी? तो यह हुई थी 1872 में, 1872 में अगला कोशन है, ज्यारकंड में कितने प्रतिशत खनेज संचित हैं? तो यह टोटल है 73% ज्यारकंड के पहले CM यानि के चीफ मिनिस्टर मुख्यमंत्री कौन थे? तो यह थे बाबुलाल मरांडी, option भी हो जाएगा, correct answer अगला कोशन है, ज्यारकंड टूरिस्ट होमस्टे स्कीम के शुरुवात कब हुई थी? ज्यारकंड टूरिस्ट होमस्टे स्कीम के शुरुवात कब हुई थी? तो यह हुई थी 2009 में जारखंड में कितने जिले हैं? तो जारखंड में टोटल 24 जिले हैं ठीक है? अगला प्रशन है जारखंड में कितने सदन है? चार आप्षन आपके सामने दिया हुआ है तो यहाँ पर केवल एक ही सदन है जारखंड राजी के आकार किसके समान है? चार option आपके सामने दिया हुआ है तो ये है चत्र भुज के समार option A है हमारा correct answer जार्खर्ण राजे का राजे के पशु कौन सा है there is four option given and the correct answer is हाथी ठीक है जार्खर्ण राजे का गठन का हुआ ये कोशन कई बार पूछा गया है तो ये हुआ है 15 नमबर 2000 को जार्खर्ण में मुख्यमंत्री ग्राम सेतू किस वर्ष सुरू की गई थी तो ये सुरू की गई थी 2001 में जार्खर्ण छेत्र स्वागत परिशत का गठन कब हुआ था तो ये हुआ था 9 अगस 1995 में जार्खर्ण में कितने जंजाती समू है तो ये टोटल है 32 जार्खर्ण में कितने विश्व विद्याले हैं तो ये है टोटल 7 विश्व विद्याले जार्खर्ण में मिट्टी के कितने प्रकार है तो ये टोटल कितने प्रकार के हैं ये है टोटल 6 प्रकार के Important question, ज्ञारखंड किस राज से कटकर बना है ये कटकर के बना है, बिहार से, बिहार की राज़ानी पटना ज्ञारखंड का स्थापना दिवस कब है, तो ये है 15 नमबर ज्ञारखंड बनते समय, राज में कितने जिले थे इंपोर्टन कोशन है ये भी, तो टोटल 18 जिले थे जारकंड में छोटा नापपूर टेनिंसी कानून किस वर्ष बनाए गया तो ये बनाए गया 1908 में जारकंड में सरवादिक महिला साकशर्टा वाला जिला कौन सा है ये भी important question है तो ये है राची जो कि जारकन की capital यानि राजधानी भी है question कई बार exam में पूछा गया है हुंडरू जल प्रपात की जिले में है चार उचन आपके सामने दिया हुआ है और इस question का सही answer हो जाएगा राची जारकन राज की राजधानी जारकन राज के प्रतम मुख्य मंतरी का नाम क्या है प्रतम मुख्य मंतरी का नाम पूछा गया है तो यह है बाभू लाल पहले discuss किया हम लोग ने बाभू लाल मरांडी जतरा टाना भगत ने किस वर्ष शुद्दी आंदो्रन की शुरुआत की थी तो ये की थी 1914 में देखे कोशन ये भी पूछा गया है कि किस ने शुद्धी आंदुलन की शुरुवात की थी तो ये हैं जत्रा टाना भगत ये भी आप लोग ग्यात का लिजेगा कब की हैं ये है 1914 में मैथन जल विद्धुत केंद्र जारखन के किस जिले में इस्तित है तो ये इस्तित है धनबाद में याद रखेगा मैथन जल विद्धुत केंद्र जारखन में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना है तो ये है 12 असमलो एक प्रतिशत जारकंड में चावल अनुसंधान केंद्र किस जिले में इस्तित है तो ये है हजारी भाग में जारकंड का शिमला किसे का जाता है तो ये का जाता है राची को राची विश्विद्याले की स्थापनक किस वर्ष हुई थी जारकंड का सिमला राची उका जाता है और राची विश्विद्याले की स्थापनक किस वर्ष हुई थी 1960 में हुई थी गंगा नदी जारकंड के कि जिले में बहती है इंपोर्टन कोशन है तो ये बहती है साहिब गंजिले में ये आप लोग ज्याद कर लिजे का इंपोर्टन कोशन है साहिब गंजिले में जारकंड में पुलिस मैनुवल कि स्वर्ष लागू हुआ था तो ये लाग हुआ दा उठारा सो एकसट में जारखन में एक मात्र क्रिशी विश्व विद्याले बिरसा क्रिशी विश्व विद्याले की स्थापना कभूई थी तो ये वूई थी उनिस सो असी में हाल ही में किस राज की सरकार ने जेपी आंदोलन कारियों को पेंशन देने की घोशणा की है, तो ये है जारखन राज ने, जारखन धाम किस जिले में है, ये है आपका गृड़ी ही में, राज में किसी स्थान पर सूर्य मंदर इस्तित है यह इस्तित है बुंडू में कृषी में जारकन का सरवादिक विक्सित छेतर कौन सा है इंपोर्टन कोशन तो यह है उत्तरी पूर्वी सीमांत कृषी प्रदेश नौर्थ इस्ट सीमांत कृषी प्रदेश जारकंड का कितना प्रतिशत भाग क्रिशी कार हेतु योग है तो ये टोटल 77% जारकंड में सिचाई के लिए किस संसादन का प्रयोग सरवादिक किया जाता है कुए का प्रयोग सरवादिक किया जाता है जारकंड के किस छेत्र में नलकूप के द्वारा सरवादिक सिचाई की जाती है तो ये है लोहर दगा वैसे तो कुए से होती है बट अगर बात की जाए नलकूप के द्वारा सरवादिक सिचाई की तो ये जारकंड का कौन सा छेत्र है लोहर दगा इंपोर्टन्ट है राज में कुवें से सिचाई की जाने वाला छेतर कौन सा है? तो ये है गुमला जारकंड में लोहे इसपात के उत्पादन कब शुरू हुआ था? लोहे इसपात का उत्पादन शुरू हुआ था 1913 में जारकंड में एलमूनियम उद्योग की स्थापना कब हुई थी? तो एलमूनियम की उईती 1937 में लोही की उईती 1913 में राची जारकंड में HEC का कारखाना किस देश्त के सहयोग से लगाया गया है? तो ये है चेको स्लोवाकिया किन चट्टानों को धात्विक खनिश का बंडार कहा जाता है तो ये है धारवार युगीन जारकंड राज में साइन सिटी की स्थापना कहां की जा रही है? तो ये है जारकंड की राजधानी राची में नेक्स कोशन है फीजी सहयंत्र कार खाना स्थापित किया गया है कहां पर? इसको ये है आपका फीजी सहयंत्र कार खाना ध्यान से देख लेजेगा थोड़ा मिस्प्रिंट हो गई है तो ये कहां पर है? आपको बताना है पूर्व चेकोस्लोवाकिया नेक्स कोशन है जारकंड में किस नदी पर तिलया जल विद्धुत पर योजना स्थापित है? तो ये है आपका बराकर राज में चांडल जल विद्धुत योजना किस नदी पर है? इंपोर्टन कोशन है कई बर पूछा गया है तो ये है स्वन्ड रेखा जारकंड राज में राज में ट्राप कहां इस्तित है? तो ये इस्तित है आपका उत्तरी पूर्वी भाग में जार्खंड में सरवादिक कौन सा श्याल पाया जाता है तो ये पाया जाता है आपका आर्कियन श्याल इंपोर्टन है कोशन, ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर राजमेल ट्राप की और शुद उचाई कितनी है तो ये टोटल है 400 मिटर जार्खंड के किस छेत्र को खनिज भंडार कहा जाता है ये कोशन बहुत इंपोर्टन है कई बार पुछा गया है तो इसका आंसर हो जाएगा दामोदर घाटी इंपोर्टन कोशन है याद कर लिजेगा जार्खंड राज की पूरफ से पस्चिम के लंबाई कितनी है तो ये है 463 किलो मिटर पूरफ से पस्चिम की बात हो रही है अच्छे से याद कर लिजेगा इसको इस से वेस्ट की जो है लंबाई कितनी है 463 जार्खंड राज का उत्तर से दच्छड विस्तार कितना है नौर्थ टू साउथ की बात हो रही है तो ये टोटल है 380 380 है जार्खंड का छेतफल भारत के कुल छेतफल का कितना प्रतिशत है जार्खंड राज का सबसे उचा छेतर कौन सा है ये भी है नेतर हाट ठंडा भी है और उचा भी है दोनों ही है नेतर हाट जार्खंड की कौन सी नदी कीकट नाम से जानी जाती है और कई बार एक्जाम में पूछा भी क्या है पुन-पुन नदी निर्ण में से कौन सी नदी जार्खंड राजी की है चार उप्षन दिया है उत्त्री, कोयल, दामोदर नदी, स्वन्ड रेखा नदी या उपरोक्त सभी जार्खंड में निउन्तम पूरु साक्षर्टा वाला जिला कौन सा है ये है पाकूड जार्खंड के किस जिले की सरवादिक महिला साक्षर्टा है तो ये है राची किस जिले में नियूंतम महिला साक्षर्था है तो ये है आपका पाकुड जारकंड में महिला साक्षर्था का प्रतिशत कितना है टोटल तो ये है 56.21% जारकंड के किस जिले में सबसे कम जन्सन क्या है तो ये है लोहर दगा यहां पे सबसे कम जन्सन क्या है अगर बात की जाए जारकंड की जारकंड के किस जिले का सरवादिक लिंगा लुपात है तो ये है आपका पश्चमी सिंग भूम जारकंड में कुल कितने प्रखंड है तो टोटल है ये 259 राज के किस जिले में सरवादिक जनसंग क्या है तो ये है राची राची important है राज का सरवादिक पूरुष साक्षरता वाला जिला कौन सा है तो यह धनबाद जारकन राज में कुल कितने अनुमंडल है टोटल 35 अनुमंडल है जारकन का राज की पशु कौन सा है तो यह है हाथी अभी अमने डिसकस किया था जारकन राज का राज की पक्षी कौन सा है नाशनल बर्ड कौन सा है तो यह है कोयल जारकन का राज के पुश्प कौन सा है? चार उप्शन आपके सामने दीवा गुलाब, मोगरा, रोहिडा या पलास तो यह हो जाएगा पलास यह है राज के पुश्प ऑप्शन डी हो जाएगा करेक्ट आंसर जारकंड में बेतला नेशनल पार्क की स्थापना कब हुई थी तो यह हुई थी आपका 1986 में जारकंड में कितने जिले नए बनाए गए हैं तो यह टोटल 6 जिले नए हैं 18-24 हो गया राज की 21 जिले में तोप चांची जील इस्तित है तो यह धनबाद में हैं ऑप्शन डी हो जाएगा सही आंसर कई बार कोशन पुछा गया याद रख लिजेगा तोप चांची जील यह कहां पर है धनबाद में हैं जारखंड से होकर कितने रास्टी राजमार्ग गुजरते हैं तो टोटल यह हैं 13 ऑप्शन ए हो जायागा करेक्ट आंसर किस जिले में राजमार्ग फासिल अभ्यरण इस्तित है तो यह जिला कौन सा है साहिब गंज इंपॉर्टन पोशन है यह साहिब गंज याद रख लिजेगा राज के किस जिले में शताबदी स्टेडियम इस्तित है राची इस आवर करेक्ट आंसर जारकंड का सबसे उंचा जल प्रपात कौन सा है तो यह है बुडा गाग जल प्रपात सबसे उंचा बुडा गाग जल प्रपात ऑप्शन भी है करेक्ट आंसर जारकंड में पहाडो की रानी के नाम से प्रशिद है कौन तो यह है नेतर हाट जारखंड की ओध्योगी ग्राजधानी कौन सी है? चार ओप्षन आपके सामने दिया हुआ है तो ये है जमशेदपुर याद रख लिजेगा ओध्योगी ग्राजधानी की बात हो रही है ये है जमशेदपुर जारखंड में पहला तामबा प्रगलन के अंदर कहां पर है? जारखंड का पहला पुछा गया है तो ये है आपका घाट शिला ओप्षन सी हो जाएगा जारखंड राज में जूमर गीत किस अवसर पर गाया जाता है? तो ये गाया जाता है पर्व त्योहारों के अवसर पर कई बार कोशन पूछा गया है मैं बार बर कह रही है इस कोशन को आप लोग याद कर लिजेगा जुमर गीत पर्व त्योहारों के अवसर पर गाया जाता है ऑप्शन B हो जाएगा correct answer जारकर्ण में धुबिया किसको कहा जाता है चित्रकारी निर्थ विवाह या गीत तो ये का जाता है निर्थ को ठीक है दुबिया जारकर्ण में किसको कहते हैं निर्थ को ऑप्शन B है हमारा सही answer नेक्स जारकर्ण में जनजाइन गीत किस अवसर पर गया जाता है तो ये गाया जाता है संतानों पत्ती के अवसर पर जब किसी को संतान होती है तो जनजाइन गीत गाया जाता है ऑप्शन A हो जाएगा हमारा correct answer जारकर्ण में धाल विद्रो कब शुरू हुआ था जारकर्ण में किस जनजाती में शाद संसकार को कमावत कहा जाता है बेदिया, भूमिज, चिकबड़काई या बैगा और इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा भूमिज ऑप्शन B हो जाएगा सही आंसर याद रख लिजएगा important है जारकर्ण में किस जनजाती में संयुक्त परिवार को भाई बंद कहा जाता है और इस कोशन का सही आंसर हो जाएगा गोंड ऑप्शन A is our correct answer जारकर्ण राज में निजी वनों को कब नियंतरण में लाया गया तो ये लाया गया 1952 में जारकर्ण में किस लोक निर्ति को जनमोचसव आदि अवसरों पर पुरुषों के द्वारा किया जाता है पुरुषों के द्वारा किया जाता है ध्यान रखेगा तो ये है पवडिया निर्थे Option B हो जाए correct answer पवडिया निर्थे जारखंड में किस जंजाती की संख्या सरवाधिक है तो ये है संथाल संथाल के बार जारखंड में दूसरी सबसे बड़ी जंजाती कौन सी है तो ये है उराव पहली संथाल दूसरी उराव जारखंड की किस जंजाती में एक पत्नी विवाध प्रचलित है तो ये भी है उराव ए जावर correct answer उराव जारखंड की किस जंजाती का प्रधान देवता सिंग बोंगा है ये है मुंडा जारखंड में चुवार विद्रो किस इस्थान पर हुआ था इंपोर्टन है हिस्ट्री के से रिलेटेड है ये तो चुवार विद्रो किस इस्थान पर हुआ था ये हुआ था सिंग भूमी में option C हो जाएगा सही answer जारखंड में कोल विद्रो कब हुआ था तो ये हुआ था ए टारह सो बीस में पलामू का चेरो राजिक कब स्थापित किया गया था था पंद्रा सो बहत्तर में इंपोर्टन कोशन ने याद रख लिजेगा पलामू का छेरो राज ये कभी स्तापित किया गए था पंद्रा सो बहत्तर में नेक्स कोशन इस जारकंड के राजमहल छेत्र पर कंपनी का अधिकार कब हुआ था तो ये हुआ था 1741 में 1741 में जारकंड के किस छेत्र में चुवार विद्रो हुआ था तो वो छेत्र था आपका पंचेत ऑप्शण A है हमारा करेक्ट आंसर जारकंड में चेरो विद्रो कभी हुआ था ये हुआ था 1770 से 71 में चेरो विद्रो जारकंड में आदिवासी सभा का घटन कब हुआ था? ये हुआ था आपका 1938 में जारकंड में जवाहर दिवस कहां पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है राची में किस वर्ष मान सिंग बिहार का गवर्नर बनकर आया था? चार आप्चन आपके सामने दिया हुआ है तो ये है 1589 में मान सिंग बिहार का गवर्नर बनकर आय थे किस काल में जारकंड राज को कुकरा के नाम से जाना जाता है? तो ये काल था मुगल काल बहुत important question है यह जारकन के किस जिले में घना वनावरण वाला जिला है वो जिला कौन सा है तो यह है चत्रा option C हो जाएगा हमारा correct answer देखिए इस particular वीडियो में आज हम लोगों ने जारकन राज से समंदित कुछ बहुत important question को discuss किया यह आपके सभी exam के लिए important है और जैसा कि आप map में देख रहे हैं जो red वाला portion है यह जारकन का है यह इंडिया का map है जिसमें से हम देख रहे हैं जो red वाला portion है यह जारकन रहे हैं और अगर हम लोग बात करें इसका कितने district हैं यह आप देख रहे हैं माप यह सबी यह जो कलरड फुल है यह है जारकंड का तो इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोगे डिस्कस किया है बहुत इंपॉर्टन कोशन वीडियो का आप लाइक एंड शेयर ज़रूर करेगा थैंक यू सो मुच ववाचिंग थैंक यू